भारत के पुर्व विदेश मंतरी Сुसमा-स्वराज ने वह कर दिखाया है जिसे करने की हिमत बरे-बरेनेता और सांसद नहीं होती है सुस्मा सुराज ने आज कुछ ऐसा ही कर दिखा है चलिए इसके लिए मैं आपको सीधे लिए चलता हूं सुस्मा सुराज के ट्विटर हंडल पर अभी आप सुस्मा सुराज का ट्विटर हंडल देख पा रहे होंगे जो कि अभी सुस्मा सुराज ने तीम हंटे पहले ही यहां सुसमा जी लिखती है कि मैं जो अपना ओफिसियल जो हमारा एड्रेस का आज सब्दरगन लेन वहां का निवास खाली कर चुकती हूं और हमारा पे जो पता और पोन नंबर होगा अब वो काम नहीं करेगा चुकि वहां के पते और पोन नंबर ते जवाब नहीं दे पाऊँगे गर असल बारत्य संविधान का अनुसार, अगर किसी का लोग सभा में या राज्तवा में चैन होता है, तो उन्हें रहने के लिए बारत्य संसद्य नियमों के अनुसार बंगला ऐलोड किया जाता है, सरकारी अबास, जो कि अगर वापस दुवारा चुना होने के बाद, जिन बंगला अलोर्टमेंट किया गया है जिन मंत्रियों का अगर हाल जाते हैं तो उन्हें ये बंगला छोड़ना पड़ता है इसी के तरह आपको पता होगा कि इस बार लोकसभा कि अपना बंगला खाली करना होता है कि उन्हें बंगला खाली करवाने के लिए सरकार को कानून के मदद देनी पड़ती है कई सारे नेताय होते हैं ऐसे जो कि अपना बंगला खाली करना नहीं चाहते हैं लेकिन सुस्मा सुराद ने तुरंट एक अच्छा कदम उठाया और अपना बंगला जो सरकारी अवास एलोर्ट हुआ था उन्हें जब पिछली वार विदेश मंत्री थी तो उन्होंने अपन और हमारे चानल को भी सब्सक्राइब कर देजेगा बिहाड अलीगेसं के लिए चंदन कुमार